नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी मैं हूँ राहुल तिवारी और आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले हैं 1989 में एक फिलम आई थी जिसका नाम था चांदनी और चांदनी फिलम में रिसी कपूर और स्री देवी जी को देखने को मिला था और इस फिलम के अंदर एक गाना था सहरों में एक सहर चुना था सहर चुना था दिल्ली और दिल्ली सहर में चांदनी नाम की लड़की हमको मिली ऐसे ही कुछ करके वो गाना था तो उस फिलम के कुछ सीन आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो की दिली के अंदर राष्ट पती भवन के पास फिल्माए गए थे तो अभी हम चलते हैं बैक कैमरे में और दिखाते हैं आपको मूवी के वो सीन जो की चांदनी फिलम के अंदर दिखाए गए थे आप सामने देख सकते हैं ये है राष्ट पती भवन और राष्ट पती भवन के पास ही हमें चलना है तो अभी हम इस राष्टे से चलेंगे तो ये सामने की तरफ देख सकते हैं बड़ी प्यारी सी ये जील है तो अभी चलते हैं हम इस राष्टे से और देखते हैं आगे का से दिखाई पड़ रहा होगा और उसके इस साइड में है ये राष्टपती भवन और इसी के पास ही हुए हैं मूवी के वो सीन सूट तो आईए चलते हैं थोड़ा आगे की साइड में आ गए हैं उसी लोकेशन मूवी के वो सीन सूट किये गए थे तो चलिए हम पहले कैमर अधरा का फ्रेम सेट कर लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं तो दोस्तो फिलम के अंदर एक सीन कुछ इस तरीके से दिखाया गया था जब गाने के अंदर इस जगे पे आते हैं गाना गाते हुए रिशी कपूर और सिरी देभी जी तो नीचे स्क्रींशोट से आप मिला सकत और ये जो अभी ट्रेफिक का लगा हुआ है एक सिगनल हालाकि ये उस टाइम पे नहीं था जब फिलम की सूटिंग हुई थी और इसको अभी लगाया गया है इसके उपर एक गूत पे बैठता है कंस्टेबल जो की आवागमन के लिए आने जाने वालों को संकेत देता रहता है और दूसरा सिगन फिलम के अंदर यहां से लिया गया था कुछ इस तरीके से जूम करके दिखा रहे हैं तो वो सीन कुछ ऐसे ही सूट हुआ था सामने की तरफ से आते हैं रिसी का पूर दोड़ते हुए तो नीचे स्क्रीन सोट के जरीए आप देख सकते हैं तो कुछ ऐसे करके दिखाया गया था वो सीन और एक सीन में कुछ इस तरीके से दिखाया गया था तो दोनो साइट राष्ट पति भावन का जो आप देख सकते हैं गेट है वो दिख रहा है और इसके आगे जाना इलाउट नहीं है फिलम का जो सीन एक था वो यहां से दिखाया गया था और अभी पहले हम आपको दिखा देते हैं ये है राष्ट पती भवन और राष्ट पती भवन के जश्ट सामने ही है संसत भवन तो इसी संसत भवन में बैठते हैं हमारे सारे राज के नेता जो होते हैं तो अभी हम आपक दिखाते हैं वो सीन जो यहां पे सूट हुआ था तो कैमरा एंगल कुछ मैं आपको सेट करके दिखा रहा हूं और अब यहां पे काफी थोड़ा चेंजस है जिस वज़े से यह पेंड़ा गया है उतनी समय यह पेंड़ नहीं था तो मूबी का एक सीन कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप तो फिल्म के अंदर का कुछ सीन जो था वो इंडिया गेट पे शूट हुआ अभी हम चलते हैं इंडिया घेट की तरफ और वहां पे दिखाते हैं कुछ सीन जो कि इनडिया गेट के पास लिए गए थे और यह हमारे पीछे साइड में जो आप देख रह तो अभी हम वहीं चलने वाले हैं और इधर करना जारा आप देख सकते हैं जब यहां पर परेड होता है 26 जनवरी को और इसी के उपर से जो जहाज होती है वो उडान भरती है और इस साइड में कुछ जहांकियां जो हैं वो निकाली जाती हैं और जो हमारे राष्ट पती होते हैं तो इस साइड में और इस साइड में जो आप देख रहे हैं पार्क टाइप की खाली जगे है इन्हीं पर बहुत सारे लोग होते हैं जो परेड देखने के लिए आते हैं तो अभी हम चल रहे हैं इंडिया गेट पर तो दोस्तों अभी आ चुके हैं हम इंडिया गेट के पास और देख सकते हैं कि सामने जो रोड है इसी के पास सूट हुआ था वो सीन तो अभी नीचे स्क्रिन सोट के जरीए आप मैच करते रहे ना तो मैं नीचे स्क्रिन सोट लगा दे रहा हूं दोस्तों फिलम का जो सीन था वो कुछ इसी एंगल से सूट हुआ था और सामने की तरफ इंडिया गेट दिखता है और आप एक चीज देख सकते हैं स्क्रिन सोट में कि ये जो रोड है जिस पे भी गाड़ियां चल रही है ये भी दिखाई पड़ती है सीन के अंदर और यहीं पर खड़े होते हैं रिसी कपूर जी और पुलिस वाला जो होता है उनको मारने के लिए हलका सडंडा मतलब डराता है उनको तो वो जो सीन था वो कुछ इसी एंगल से सूट किया गया था इस जगे पे और दोस्तों गाने के अंदर जो अगला सीन था उसको कुछ इस तरीके से दिखाया गया है तो अभी यहां पर काफी चेंजिंग हो गई है और यह जो स सामने मूरती दिख रही है और इसके जो नीचे साइड में आप देख सकते हैं रेड कि बवंडरी लगा दी गई है तो पहले उस वक्त वो बवंडरी नहीं लगी हुई होती है तो यहीं पे खड़ी होती है मोटरसाइकल रिशी कपूर की और साइड में खड़ा हुआ होता ह पुलिस वाला तो वो जो सीन था वो कुछ इसी तरीके से दिखाया गया है और सीन में आप देख सकते हैं स्क्रीन सोट के जरीए कि जो सामने सुभास चंदबोस जी की मूरती लगी है ये आपको नजर आ रही है और इसके बाहर साइट की जो बवंट्री है इसको बाद में बन हुआ है जो कि रात में चलाते हैं तलाब टाइप का तो वो जो सीन था वो कुछ इसी तरीके से यहां पे सूट किया गया था और मूवी के अंदर एक सीन को इस गार्डन के अंदर से सूट किया गया था दोस्तों इसके अंदर तो हम जा नहीं सकते हैं क्योंकि इसको बंद क कर दिया गया है लेकिन मैं आपको दिखाने की कोशिज करता हूं तो वो जो सीन था वो दोस्तों कुछ इस तरीके से लिया गया था तो अभी मैं पहले कैमरे को थोड़ा सेट कर देता हूं इस तरीके से तो दोस्तो मूवी का जो सीन था वो कुछ इस तरीके से लिया गया था मैंने कैमरा सेट कर दिया है और नीचे स्क्रियन सोट से आप मैच कर लेना तो वो जो सामने जील के अंदर दिल बने हुए है वो दिल नजर आता है और ये जो जील है अंदर इसके दूसरी साइड में बहुत सारे आदमी खड़े हुए होते हैं तो वो सीन जो था वो कुछ इसी एंगल से यहाँ पर सूट किया गया था इस स्क्रिन सोट के जरी आप मैच कर सकते हैं तो दोस्तो आज की ये वीडियो कैसे लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं तो मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ एक नई लोकेशन पर तब तक के लिए बंदे मतरम भारत माता की जै